खेड़ा जी, आप सीधे हो जाइए। आप congress के मार्ग में न केवल रोड़ा अटका रहे हैं, बल्कि congress के रास्ते को टेढ़ा मेढ़ा कर रहे हैं। आप जो है रोड़ा नहीं, बहुत बड़ी खाई congress के रास्ते में खोद चुके हैं। ये अडानी के बारे में बोलते हैं, अडानी को जो बहुत बढ़ावा दिया जा रहा है, तो फिर आप लोग राजस्थान में अडानी को क्यों बढ़ा रहे हैं, वहां पर क्यों ठेके दे रहे हैं? आप छत्तीसगढ़ में क्यों दे रहे हैं अडानी को, हिमाचल में क्यों दे रहे हैं, और आप पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी क्यों अडानी को ठेके दे रही है? यानी हम करें तो सही और modi जी करे तो गलत। भारत का जो वर्तमान विपक्ष है ये देशद्रोही विपक्ष है, ये विदेशियों के हाथों से बिका हुआ है, जो सत्तर साल में नहीं हो सका है आठ साल में करके दिखा दिया। देखिए, किशोर कुमार का पड़ोसन फिल्म में एक गाना आया था, एक चतुर नार बड़ी होशियार करके सिंगार, उसमें किशोर कुमार ने गाया था टेढ़ा टेढ़ा टेढ़ा, अरे सीधा हो जा रे, सीधा हो जा रे। तो मैं इस खेड़ा जी को कहना चाहता हूं कि खेड़ा खेड़ा सीधा हो जा रे, खेड़ा सीधा हो जा रे। ये खेड़ा जी आप सीधे हो जाइए। आप congress के मार्ग में न केवल रोड़ा अटका रहे हैं, बल्कि congress के रास्ते को टेढ़ा मेढ़ा कर रहे हैं, उबड़ खाबड़ भरा कर रहे हैं। आप जो सोच रहे हैं कि प्रधानमंत्री जी को गाली देने से, उनके माता-पिता का अपमान करने से congress को बहुमत मिल जाएगा और एक युवराज प्रधानमंत्री बन जाएगा, सपने में भी प्रधानमंत्री नहीं बन सकता है वो। ये जो आपका प्रयास है कि प्रधानमंत्री को गाली दो, योगी को गाली दो, साधु संतों को गाली दो, हिंदू धर्म वालों को गाली दो, ये आपका सफल होने वाला नहीं है। वो राजनीति अब चली गई। इसलिए मैं ये पवन खेडा ने जो किया है और हमारे माननीय यशस्वी विश्वविख्यात विश्व के नंबर वन नेता को जो आपने पिता की जो गाली दी है, ये हर जनता समझ रही है। और आप जो है रोड़ा नहीं, बहुत बड़ी खाई congress के रास्ते में खोद चुके हैं। और मैं कहना चाहता हूं देश की जनता को कि ये जो खेड़ा है ये congress की आवाज है, क्योंकि congress का प्रवक्ता है। इसलिए देश को, सनातनियों को विशेष करके सचेत होना पड़ेगा और इस खेड़ा को बहुत सीधा जवाब देना पड़ेगा।
तो जिस तरह से आपने देखा होगा कि पहले भी कई जो है कांग्रेसी नेता जो है और rahul gandhi भी चौकीदार चोर करके और बहुत बड़ी लिस्ट है जो इनके जो है माने जाने नेता हैं और बड़े वरिष्ठ वयोवृद्ध नेता हैं जिन्होंने जो है देश की राजनीति को संभाला है और पुरानी पार्टी है। जब ये कहते हैं कि हमने जो है सबसे ज़्यादा शासन दिया, हम ही शासन कर सकते हैं, और इनके ये बोल क्या कहते हैं, पहले भी कई नेताओं ने आपने देखा होगा क्या कहते हैं।
देखिए, इनके जो अभी वर्तमान congress के जो अध्यक्ष हैं, जो जबरदस्ती इज्जत बचाने के लिए बनाए गए हैं खड़गे जी, वो प्रधानमंत्री जी को जानवर बोलते हैं, शंकर सिंह बाघेला जी मौत का सौदागर कहते हैं, दिग्विजय सिंह जी हमारे प्रधानमंत्री जी को रावण जनरल डायर कहते हैं, अलका लांबा नालायक कहती है, सुबोध का मैंने मैं, मैं क्या बोलूं आपको, मैंने मेरे मुंह से ये नालायक हिटलर देश modi के बाप का नहीं है। ये इस तरह ये कौन से स्कूल में आप लोग पढ़े हैं? जब स्कूल में पढ़ाई हो रही थी, मास्टर जी पढ़ा रहे थे, तो आप लोग क्लास बंक मार के कहाँ गए थे? मैं कहता हूं आपको khabar india वालों को कि आप देखे होंगे कि जो एकदम अनपढ़ों की, गंवारों की, जहां पे कांग्रेसियों ने शिक्षा का किसी चीज की व्यवस्था नहीं की, उस मोहल्ले में जो अनपढ़ गंवार लोग होते हैं वो लोग छोटी-छोटी बात के लिए कैसे लड़ते हैं, गाली गलौज करते हैं, एक दूसरे के बाल नोचते हैं, हैं और बोलते हैं तुम्हारे घर में डॉक्टर घुसेगा, तुम्हारे घर में वकील घुसेगा, तुम्हारे घर में कुत्ता घुसेगा, पता नहीं क्या क्या, ऐसे करके वो लोग लड़ाई करते हैं। उस तरह से congress पार्टी आज अनपढ़ गंवार अशिक्षित लोगों की तरह से जो है लड़ाई कर रही है। और ए, अब जो है ये लोग को कुछ नहीं मिला तो सबसे सीधा प्रधानमंत्री लगा। और ये लोग क्या बोलते हैं कि हमारे देश में लोकतंत्र नहीं है। अरे लोकतंत्र नहीं होता तो तुम लोग ये बोल सकते थे क्या? क्या तुम लोग पाकिस्तान में बोल सकते हो? तुम लोग अमेरिका में बोल सकते हो? कनाडा में बोल सकते हो ऐसे? वहां पर एक जरा सा नूपुर शर्मा ने कुछ बोला, उसमें तो तुम लोग गर्दन उतारने लगे लोगों के। तो ये जो congress पार्टी है, इसके जितने भी नेता हैं, ये सोचते हैं कि कैसे मल्लिकार्जुन खड़गे को हटाना और अध्यक्ष मेरे को बनना है। तो उसमें अब पवन खेडा जी आए कि म-, खड़गे को हटाओ, मेरे को ही अध्यक्ष बना दो। माने प्रधानमंत्री को गाली दो और बड़ा नेता बन जाओ और अध्यक्ष बन जाओ। तो इस तरह से ये लोग एक ऐसी लड़ाई लड़ रहे हैं मोहल्ले में, जैसे कि अनपढ़ गंवार लोग लड़ाई करते हैं सड़क के ऊपर चौराहे पे, जैसे लोग जो सड़क छाप लोग होते हैं वो लड़ते हैं, उस तरह से ये congress पार्टी की स्थिति हो गई है। और ये दुर्गति और भी होएगी यहाँ पे इनकी।
तो जिस तरह से आप देख रहे हैं, ये कहते हैं कि अडानी को जो है इन्होंने जो है बहुत ज़्यादा पैसा दे रहे हैं, और जबकि देश की जो है जो आर्थिक जो जैसे आरबीआई है और जो विश्लेषण करती है, आर्थिक विश्लेषण करती है जो कंपनी जो है, जो एजेंसी, उनका कहना है कि हमने जो है मानक के आधार पे जो है उनको जो है जो एक उद्योगपति को दिया जाता है उस तरह दिया जाता है। अब किस तरह से जो है ये कह रहे हैं
ये अडानी के बारे में बोलते हैं कि, अ, अडानी को जो बहुत बढ़ावा दिया जा रहा है, तो फिर आप लोग राजस्थान में अडानी को क्यों बढ़ा रहे हैं, वहां पर क्यों ठेके दे रहे हैं? आप छत्तीसगढ़ में क्यों दे रहे हैं अडानी को, हिमाचल में क्यों दे रहे हैं, और आप पश्चिम बंगाल में ममता बनर्जी क्यों अडानी को ठेके दे रही है?
हिमाचल,
यानी हम करें तो कुछ नहीं, हम करें तो सही और modi जी करें तो गलत।
इनकी सोच गलत है, ये नकारात्मक लोग हैं, देशद्रोही लोग हैं। मैं खुलेआम कहता हूं, मैं देश की जनता को आगाह करना चाहूँ, कई बार सिद्ध हो चुका, मैं नहीं कह रहा हूं, बड़े-बड़े जो विश्लेषक हैं, बड़े-बड़े जो विद्वान हैं, वो कह सक-, कह चुके हैं कि वर्तमान भारत का जो विपक्ष है, भारत का जो वर्तमान विपक्ष है, ये देशद्रोही विपक्ष है, ये विदेशियों के हाथों से बिका हुआ है, जो देश को बर्बाद करना चाहते हैं। विदेशी शक्तियां, फिल्मों में देखा होगा आपने कि ये खलनायक होता है, विदेशी शक्तियों से पैसे लेके भारत को बर्बाद करना चाहता है। तो जो अमेरिका में, कनाडा में, पाकिस्तान में, चाइना में जो हमारे दुश्मन बैठे हुए देश के, उनसे ये लोग पैसा लेते हैं। और मैं कहना चाहूंगा ईडी को और सरकार को कि चेक करें, जांच करें इनके खातों की, और जांच भी किया है, इनके खातों में रुपया आए हैं, बड़े-बड़े वकीलों के पास पैसे आए हैं। अब तो सुनिए, मुझे जो हमारे सर्वोच्च न्यायालय के जज हैं, इन पर भी शक होने लगा है, इनके भी खाते चेक किए जाएं, इनको किस रूप में पैसा मिलता है। कि जब जोशीमठ में भूचाल आता है और वहां के घर गिरने लगते हैं, वहां पे के लोग मारे जाते हैं, वहां के मकान टूट जाते हैं, जान माल की बहुत बड़ी क्षति होती है, और जब वो लोग रोते रोते सुप्रीम कोर्ट में अर्जी लेके आते हैं कि हमारे लिए कुछ किया जाए, हमारी सुनवाई की जाए, तब ये सुप्रीम कोर्ट के जज कहते हैं हमारे पास टाइम नहीं है। जब राम जी का कोई केस आता है, राम जी को छोड़िए, धार्मिक को हटाइए, एक साधारण किसान, एक साधारण मजदूर जब दुखी होकर सुप्रीम कोर्ट में जाता है तो सुप्रीम कोर्ट के जज को उसके लिए समय नहीं मिलता, गरीब के लिए, लाचार के लिए, दुखी पीड़ित के लिए। लेकिन जब congress पार्टी का, किसी आतंकवादी का या किसी देशद्रोही का, नक्सली का, खालिस्तानियों का कोई मामला आ जाता है तो ये सुप्रीम कोर्ट के जज सब कुछ छोड़ के पहले उसको करते हैं। ये जांच होना चाहिए कि सुप्रीम कोर्ट का जज ऐसा क्यों काम कर रहा है कि उसे खालिस्तानी का तो पी-, की पीड़ा पीड़ा नजर आती है और जो जोशीमठ में लोग मारे जा रहे हैं उनकी पीड़ा इनको दिखती नहीं है। इनके भी बैंक खाते जांच किए जाए। जब वकील का बैंक में विदेश से पैसा आ सकता है, सिरोस का पैसा आ सकता है अमेरिका से, तो जज के पास भी आता ही होगा। इसकी जांच की जानी चाहिए।
और जॉर्ज सोरोस जो है, जो विदेशी एक बहुत बड़ा दलाल है, उसकी बात ये मानते हैं। जो ये बीबीसी की जो ये डॉक्यूमेंट्री ये चलाते हैं, उसमें जो है इनका मौन रहता है, जो भारत की जो है साख को कुंद करती है और तमाम ऐसी जो विदेशी एजेंसी जो कह रही है, तो इससे इन पर जो है विश्वास जल्दी कर लेते हैं, लेकिन अपने देश की एजेंसी पे भी इनका विश्वास नहीं होता है।
ये क्या है कि देश की जनता को भ्रमित करना चाहते हैं ये लोग, और ये दिखाना चाहते हैं कि भारत के अंदर में जो देशभक्त सरकार है, जो 70 साल में नहीं हो सका है, 8 साल में करके दिखा दिया। आज भारत के रुपये की ये स्थिति हो गई है कि भारत का रुपया डॉलर का स्थान लेने वाला है। आज जब हम अमेरिका जाते हैं या कहीं जाते हैं तो अपने रुपयों को डॉलर में ट्रांसफर कराते हैं, डॉलर में लेन देन होता है। अब वो दिन आने वाला है कि रुपये में लेन देन होगा। इनको बर्दाश्त नहीं हो रहा है कि हमसे नहीं हो पाया, modi ने कैसे कर दिया। ये चिढ़ रहे हैं, विदेशी शक्तियां भारत से चिढ़ रही है, ये चाइना से गठबंधन करते हैं, चाइना का माल हिंदुस्तान में लेके आके बेचते हैं ताकि भारत के लोग जो है खाली ग्राहक बन के रह जाएं, प्रोडक्शन करने वाले ना बने। ये बहुत बड़ी अंतर्राष्ट्रीय साजिश है। और हमारा जो कुछ जो देशभक्त मीडिया है, जो देशभक्त नेता हैं, भाजपा के जो लोग हैं, संघ के जो लोग हैं, और राजनीति से हट के हमारे जैसे लोग जिनका राजनीति से कोई लेना देना है, हम अपने विवेक से काम लेते हैं। यदि bjp भी गलत काम करती है तो हम लोग भी उसके खिलाफ बोलते हैं। तो अब जनता समझने लगी है और हमारा जो देश आध्यात्मिक रूप से, सनातन संस्कृति के रूप से जो देवी देवताओं का देश है, और यहाँ पर जब यहाँ विकास हो रहा है तो इनको बर्दाश्त नहीं हो रहा। अरे देखिए हमारे देश का विकास देखिए कि हमारे यहाँ जो एयर इंडिया कंपनी है वो अब किसको ऑर्डर दे रही है, पांच पांच सौ हवाई जहाज का। अभी तो जो एयर इंडिया उसने और जो दूसरे जो हमारे एयर कंपनीज हैं वो भी ऑर्डर दे रही हैं। पूरे दुनिया को खरीदने की ताकत रखता है हिंदुस्तान। आज जो टर्की में इतना बड़ा भूचाल आया, किसने सहायता किया? हिंदुस्तान ने किया। इनको यह भी बर्दाश्त नहीं हो रहा कि क्यों सहायता कर दिया, नहीं करते तो कहते कर रहा है तो करते हैं। तो कुल मिला के यह है कि हमारा देश जो उन्नति कर रहा है और इनको जो देश जो अमेरिका में भी जो प्रतिबंधित है, सरोस सिरोस क्या नाम है, हाँ, वो इनको पसंद आता है, उसके साथ ये गठबंधन करते हैं, उसका पैसा इनके अकाउंट में आता है, टीवी चैनल पे दिखाया गया है।
जॉर्ज सोरोस।
अच्छा, खालिस्तान की समस्या आ रही है, खालिस्तानियों को वहां पे केजरीवाल की सरकार छोड़ रही है पंजाब में, उस पर ये लोग एक शब्द नहीं बोलते। इससे पता चलता है कि ये लोग मिले हुए हैं, ये लोग भड़का रहे हैं। यानी वर्तमान समय में देश के विरुद्ध जो भी आंदोलन करेगा, देश से अलग होने की बात करेगा, ये लोग मौन साध के उसको सपोर्ट करते हैं। तो इससे सिद्ध होता है कि ये जो congress पार्टी है, आम आदमी पार्टी है, समाजवादी पार्टी, जितनी भी पार्टियां हैं, देश को तोड़ने वाली पार्टियां हैं, ये लोग तोड़ने का काम कर रही हैं, सिद्ध हो चुका है। मैं नहीं कह रहा हूं, दिख रहा है सामने में।
आखिर में 2024 के जो चुनाव आने वाले हैं उसको मद्देनजर देखते हुए ये जो है कांग्रेसी इतने क्यों बौखला रहे हैं और modi तेरी कब्र खुदेगी एयरपोर्ट पे जो है अंतर्राष्ट्रीय मीडिया देख रहा था।
बताइए, ये बोलते हैं कि एयरपोर्ट पे जहां हवाई जहाज खड़ा वहां बैठ के बोलते हैं modi तेरी, अरे जब तुम्हारी कब्र अफगानिस्तान में खुद रही थी, जब तुम्हारी कब्र टर्की में खुद रही थी, जब तुम्हारी कब्र पाकिस्तान में खुद रही थी, तब तो तुम्हें कब्र से निकाल निकाल के modi ने बचाया था। और यहां पर कहते हो कि modi, और तो और rahul gandhi को अमेरिका में एयरपोर्ट के ऊपर में इसको पकड़ लिया गया था वहां की पुलिस ने, किस लिए? ड्रग्स लेके घूम रहा था ये। तब राहुल की कब्र से किस, किसने निकाला था? bjp के अटल बिहारी बा, तो इनकी खुदी हुई कब्र से जो खुद अपने आप खोदते हैं उससे तो bjp वाले भाजपा वाले निकालते हैं इनको, और ये बोलते हैं कि modi तेरी कब्र खुदेगी। शर्म आनी चाहिए इन लोगों को।
2024 में क्या होने वाला है?
2024 में यदि किसी भी हिंदुस्तानी ने, सनातनी ने यदि congress पार्टी को, समाजवादी पार्टी को, आम आदमी पार्टी को वोट दिया तो इसका मतलब उसके चेक कराना पड़ेगा कि वो कैसा आदमी है। एक भी वोट, एक भी सीट इनको नहीं मिलनी चाहिए, क्योंकि इन लोगों ने देश को दुर्गति देने में इतना बड़ा योगदान दिया है इन लोगों ने, और modi जी देश की इज्जत बना रहे हैं। आज देखिए कैसे वहां पर जो जो रूस के साथ जो लड़ाई हो रही है, उस देश से जब हिंदुस्तानियों को लाया गया तो कैसे पाकिस्तानी लोग भारतीय तिरंगा झंडा लेके ऑस्ट्रिया से कैसे लौटना चाहते थे अपने देश में, यूक्रेन से।
यूक्रेन यूक्रेन
और ये लोग कहते हैं modi तेरी कब्र खुदेगी भारत, और तब इन लोगों के मुंह सिल गए थे, बंद हो गए थे। मैं कहना चाहता हूं कि ये लोग कितना भी कुछ करें, कुछ नहीं होने वाला है। होगा तो वही जो modi चाहेगा, और 2024 में modi ही आएगा।
कोई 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 टक्कर में नहीं है, कोई चेहरा नहीं है ना,
कोई चेहरा नहीं है, पप्पू है, rahul gandhi पप्पू है। केजरीवाल खालिस्तानियों से इसी शर्त पे पंजाब में आया कि हम खालिस्तान को बढ़ावा देंगे, यदि कोई खालिस्तानी पकड़ा जाएगा तो हम चुप रहेंगे, उसको छोड़ देंगे। ये इस शर्त पे तो वहां का प्रधान मुख्यमंत्री बनाया अपने मान को। दिल्ली में वो क्या कर रहा है फ्री के चक्कर में, चाइना में कैसे अफीम बांट के अंग्रेजों ने शासन किया था, वैसे दिल्ली में ये फ्री में माल बेच के, यदि इसका फ्री इतना ही था क्यों नहीं जीता ये वहां पर, क्या नाम है उसका, गुजरात में। तो कहने का मतलब है कि जनता देख चुकी है, इनकी लीलाओं को समझ चुकी है, ये लोग को कुछ नहीं होने वाला, इनका कोई नेतृत्व नहीं है। ये लोग आपस में तो सिर फुटबल कर रहे हैं। मैं कह रहा था ना कि जो मोहल्ले में लोग एक दूसरे का बाल नोचते हैं, गंदी गंदी गालियां देते हैं, वैसे ही आपस में तो खुद लड़ रहे हैं ये लोग कि मैं मैं मैं, अरे हम हम करी हरिनाम भजन बिन सवय गए जमखाना। ये लोग सभी जमखाना जाने वाले लोग हैं।
ये पंजाब में बाबा जी, पंजाब में देखा होगा आपने जो वहाँ जो थाने में जो है लोग जो है हमला कर रहे हैं, खालिस्तान की जो है नारे बुलंद कर रहे हैं।
बताइए, पंजाब के खालिस्तानी लोग जो हैं वो थाने में घुस गए और केजरीवाल का एक शब्द नहीं निकला। इससे पता चलता है कि केजरीवाल उनके साथ मिला हुआ है, कनाडा से इसको फंड आता है। ये सब बातें जो है ना धीरे धीरे सामने आएगी। इनका जो जेल मंत्री है वो जो है जेल के अंदर में लीलाएं कर रहा है, खेला कर रहा है। और ये ममता बनर्जी कुछ बोलती नहीं है। जब modi कुछ करेगा, modi यदि कोई सही काम भी करेगा तो ये लोग बोलते हैं। तो इस प्रकार से पता चलता है कि हमारा देश modi जी के हाथों में, योगी जी के हाथों में एवं अन्य जितने भी लोग हैं सबके हाथों में सुरक्षित है। यदि देश को खतरा है तो इन लोगों से है।
आप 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 कविता के माध्यम से देश के लोगों को क्या संदेश देना चाहते हैं इस तरह का?
मैं तो यही लोगों को कहना चाहता हूं कि लोग जो हमारे देश के हैं जागरूक हो गए हैं और भी जागरूक हो रहे हैं। सोशल मीडिया का ज़माना है, गूगल पे सर्च करके आप कुछ भी जान सकते हैं, तो सब कोई जान रहे हैं। मैं क्या कहूँगा, मेरे से ज़्यादा तो एक्सपर्ट यहाँ के आम लोग हैं, वो लोग ज़्यादा स्मार्ट हैं और वो सब जान रहे हैं, सबके हाथ में स्मार्टफोन है। इसलिए मैं फिर भी कहना चाहूँगा कि सभी कोई समझें कि योगी जी किस तरह से आज विदेशी इन्वेस्टमेंट को, विदेशों का पैसा जो है रोजगार के रूप में, कल कारखानों के रूप में यूपी में लग रहा है, हिंदुस्तान में लग रहा है। कहाँ से कहाँ गुजरात पहुँच गया, कहाँ से कहाँ यूपी जो इतना बेकार राज्य था वो आज समृद्ध नंबर वन बन गया है। और देखिए बिहार कहाँ जा रहा है। यदि लालू यादव ठीक है, उनका बेटा सही है, नीतीश कुमार ठीक थे, तो क्यों नहीं वो टक्कर दे रहा है गुजरात को और यूपी को? वो राजस्थान को ही टक्कर क्यों नहीं दे रहा है? छत्तीसगढ़ को ही टक्कर क्यों नहीं दे रहा है? क्योंकि इनकी जो नीयत है ना, बिहार को या देश को एक खाली लेबर देश बना के रखने का है। इनको विकास से, समृद्धि से, भारत के गौरव से कोई लेना देना नहीं है।
नीतीश कुमार तो प्रधानमंत्री के सपने देख रहे हैं।
<laughs> को ये प्रधानमंत्री, अरे जो कामधेनु तजी छेरी कौन दुआए, जब हमारे पास कामधेनु है तो बकरी का दूध कौन पिएगा?